Hello learners, class 9th history Maharashtra board के chapter number 2 India's event after 1960 हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। By the way, my name is NilimaRoy and मैं आपको सोशल स्टडी पढ़ाने वाली हूँ। सो, आज के इस वीडियो में हम वन शॉट में इस वीडियो में पूरा चैप्टर नंबर 2 कवर करने वाले हैं। Let's start. अगर आपको नोट्स चाहिए, जितनी भी चीजें मैं आपको जो भी चैप्टर्स पढ़ा रही हूँ, जो आपको पढ़ाने वाली हूँ, अगर वो नोट्स चाहिए तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, Shubham Jha क्लास 9, ये इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल का। ऑल्सो अगर आप चाहते हो कि आपका नोट्स एक सिस्टम, सिस्टमेटिक फॉर्मेट में आपको मिलना चाहिए तो आप इजी लर्निंग ऐप को डाउनलोड कर लो। यहाँ पे आप साइड मेन्यू में जब आप जाओगे, साइड मेन्यू में जाने के बाद यहाँ पे आपको फ्री मटेरियल शो होगा। इस फ्री मटेरियल में आपको सारी चीजें, जितने भी हम वीडियोस डाल रहे हैं सबके नोट्स आपको मिलेंगे। इस चैप्टर का नोट्स आपको यहाँ पे भी इन द सिस्टमैटिक फॉर्मेट में मिल जाएगा। आपको दिखेगा कि यस इतना पढ़ाया गया है और इतना नोट्स भी यहाँ पे अवेलेबल है। सो प्लीज इस ऐप को डाउनलोड कर लो, ये आपका लिंक दिया गया है आपका डिस्क्रिप्शन में। चलिए तो इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। और ये चैप्टर जो है हमारा इंडिया के लिए, इंडिया, हम इंडियन सिटीजन है, हमारे लिए जानना बहुत जरूरी है कि इंडिया में कौन से कौन से इवेंट हुई थी after independence. As we know, India got independent in 1947। 1947 में हम ब्रिटिश से आजाद हुए थे, ब्रिटिश एरा से आजाद हुए थे। एंड हम इस डे जो इंडिपेंडेंस को हम सेलिब्रेट करते हैं, लाइक 15 अगस्त हम सेलिब्रेट करते हैं as an independence day. Also 1950 में हमारी कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेमवर्क हुई थी एंड हम एक demo country, demo democratic nation हम कहलाते हैं। हमने अपने आप को, हम इंडियन सिटीजन डेमोक्रेटिक नेशन में इंक्लूड हुए हैं सिंस 1950। यहाँ से हमारा अपना कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेमवर्क हुआ है। इंडिया में देखा जाता है कि इंडिया में बहुत सारे मल्टी कल्चर, मल्टी सोसाइटीज के पीपल रहते हैं, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट कल्चर्स के पीपल है, डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस के पीपल है, डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस बोली जाती है, रिलीजियस डिफरेंट डिफरेंट है, एथनिक डिफरेंट डिफरेंट है, कास्ट डिफरेंट डिफरेंट है और ये सब साथ में मिलकर के रहते हैं। इंडिया में कोई एक कल्चर, एक कास्ट, एक लैंग्वेज नहीं बोला जाता है। इवन if की बहुत मल्टी मल्टी हमें इतना पता भी नहीं कितने टाइप्स ऑफ लैंग्वेजेस बोले जाते हैं और कितने कास्ट इंडिया में हैं। तो we all live together and बहुत खुशी खुशी हम रहते भी हैं। सो, जब इंडिया इंडिपेंडेंस हुआ था और 1950 में जा करके जब कॉन्स्टिट्यूशन बना था, हम जब ब्रिटिश एरा से हमें जब रिलीफ मिला था, ठीक है, ब्रिटिश से जब हमें फ्रीडम मिला था, उस टाइम में जो एक्चुअल में कंडीशन थी वो थोड़ी सी बिगड़ी हुई कंडीशन थी। कैसे मैम? क्योंकि उस टाइम में क्योंकि हम डेमोक्रेटिक को अपनाए थे, डेमोक्रेटिक को हमने अडॉप्ट किया था। डेमोक्रेटिक जब अडॉप्ट किया था तो पॉलिटिकल हो या फिर इकोनॉमिक बेस हो या फिर आपके सोशल डेवलपमेंट हो, इन सब में हमारा थोड़ा बहुत सारे इश्यूज क्रिएट हुए थे, ठीक है। इकोनॉमिक स्थिति उतनी अच्छी नहीं थी, ऑल्सो पॉलिटिकल इश्यूज ज़्यादा हो रहा था, सोशल डेवलपमेंट ज़्यादा नहीं हो रहा था, ठीक है। जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर था वो भी अच्छा नहीं था, क्योंकि हम उस टाइम में रिसेंटली क्या हुए थे, इंडिपेंडेंस हुए थे और हमें अपने नेशन को खुद संभालना था, ठीक है। तो इसकी वजह से बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट इश्यूज इंडिया को फेस करना पड़ा था। तो यहाँ पे अगर हम देखने जाए कि इंडिया जब इंडिपेंडेंस हुई थी उस टाइम में जो देखा गया कि अब अगर हमें इंडिया को वेल डेवलप करना है, ठीक है, डेवलपमेंट डेवलपमेंट अगर हम लोग हमें अपने इंडिया को करना है तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, कमीशन प्लान प्लानिंग करनी पड़ेगी कमीशन को, ठीक है। जो कम्युनिटी है उन्हें प्लान करना पड़ेगा कि हम कैसे इंडिया को ग्रो करें। तो वैसे ही कम्युनिटी प्लान की कि सबसे पहले हमें इंडस्ट्रियलाइजेशन लाना पड़ेगा, इंडस्ट्रियलाइजेशन आएगी तभी इकोनॉमिक ग्रोथ होगा, इंडस्ट्रियलाइजेशन होगी तो लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, इंडस्ट्रियलाइजेशन होगी तो ये जो पॉवर्टी लाइन है ये आ, मतलब रिड्यूस होगा, ठीक है। तब जाकर के हमारा क्या होगा, इकोनॉमिकल ग्रोथ होगा ऑल ओवर दी वर्ल्ड में। ऑल्सो अगर हम हम अब जाकर के डेमोक्रेटिक कंट्री बने तो विच मीन्स कि अब हमें क्या करना पड़ेगा, एक पावरफुल गवर्नमेंट लाना पड़ेगा एंड ऑल्सो इलेक्शन कंडक्ट करना पड़ेगा, फेथफुली कंडक्ट करना पड़ेगा, free free and fair election होना चाहिए, ठीक है। ये सारे रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारे ऊपर आ गए थे। एट द सेम टाइम में सेवरल सेवरल सोशल रिफॉर्म्स ये सब आ गए थे, ठीक है। इनका मेन मोटिव ये था डिफरेंट डिफरेंट पॉलिसीज को बनाना, लोगों को स्कीम्स देना, लोगों को के लिए प्रोग्राम्स क्रिएट करना, जो सबसे ज्यादा वीकर सेक्शन में लोग थे इनके लिए प्रोग्राम्स क्रिएट करना, इनके लिए कुछ कुछ स्कीम्स को लाना, ठीक है। ये सब डिसाइड कौन कर रही थी, तो गवर्नमेंट कर रही थी। क्यों? क्योंकि अब हम डेमोक्रेटिक नेशन में आ चुके थे आफ्टर इंडिपेंडेंस। तो यहां से हमारी जर्नी शुरू हुई थी 1960s से। यहाँ पे मैं अगर 1960s बोल रही हूँ तो विच मीन्स कि 1960, 1961, 62, 63, 64, वो जो एक डेक है, ठीक है, वो जो एक डेक है जो 10 इयर्स का जो एवरेज है उसमें क्या क्या हुआ था, 1960 के एरा में क्या क्या हुआ था उसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं 1960 में क्या हुआ था इंडिया में, कौन से कौन से इंपॉर्टेंट मूवमेंट हुए थे।
एक्चुअल में सबसे पहले जब इंडिया में 1960 में ये देखा गया कि इंडिया में बहुत बड़ा ह्यूज इम्पैक्ट पड़ा था पॉलिटिकल सिचुएशन का, क्योंकि उस टाइम में डिफरेंट डिफरेंट पार्टीज आती थी और ये पार्टीज में से हमें अपना एक गवर्नमेंट चूज करना था, तो जिसकी वजह से बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ा था इंडिया के ऊपर, किससे रिलेटेड, पॉलिटिकल सिचुएशन से रिलेटेड। ऑल्सो 1960s में ही देखा गया कि गोवा हो गई, दीव दमन हो गया, एंड ऑल्सो हमारे जो गोवा, दीव दमन, ये सब पोर्टुगीज से जो पोर्टुगीज रूल करते थे इंडिया पे, गोवा एंड दीव दमन पे, इनसे इनको फ्रीडम मिला और ये भी इंडिया का पार्ट बने। 1960s के एरा में ये देखा गया। ऑल्सो इस टाइम में इंडिया एंड जो चाइना का जो बॉर्डर है, नॉर्थन बॉर्डर, इंडिया और चाइना का जो नॉर्थन बॉर्डर है, ये रेड कलर में जो हाईलाइटेड है, ठीक है, ये देखा गया कि यहाँ पे डिस्प्यूट्स चल रहा था, यहाँ पे वॉर का सिचुएशन बन रहा था, ठीक है, बिटवीन टू कंट्रीज 1962 के टाइम में। ऑल्सो एक वॉर भी फाइट फाइट फॉट हुई थी, कहाँ पर, मैकमोहन लाइन के ऊपर। यहाँ पे, यहाँ पे हम देख रहे हैं, यहाँ पे क्या हुआ था, वॉर फाइट हुआ था किसके बीच, इंडिया और चाइना के बीच में। ये एक डिस्प्यूट था एंड ये 1962 में ये वॉर हुआ था। तो ये एरा अगर आपको सबसे पहले अगर आप लिखोगे 1960 में, तो 1960 में गोवा एंड दीव दमन एंड रिलीफ हुए थे, वी कैन से कि इनको फ्रीडम uh, मिला था from the Portuguese ruler. And also nineteen, uh, 1960 के एरा में इंडिया और चाइना में बहुत बड़ा टेंशन था। टेंशन किससे रिलेटेड, तो नॉर्थन बॉर्डर से रिलेटेड। एंड ऑल्सो 1962 में जाकर के एक वॉर फाउट हुआ था मैकमोहन लाइन पे, ठीक है। मैकमोहन लाइन का बेसिकली स्टोरी ये है कि यहाँ पे वॉर इसलिए फाइट हुआ था क्योंकि चाइना इज टू से कि मैकमोहन लाइन मेरा है एंड इंडिया इज टू से कि मैकमोहन लाइन मेरा है, ये इंडिया का पार्ट है, बट ये एक कॉमन क्या है, एक बॉर्डर है, बट ये चीज मानने के लिए चाइना रेडी नहीं थी। ऑल्सो इस टाइम में, मतलब जब इंडिया इंडिपेंडेंस एक्चुअल में हुआ था, उस टाइम में जो प्राइम मिनिस्टर थे वो थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। पंडित जवाहरलाल नेहरू सबसे पहले प्राइम मिनिस्टर थे एंड ऑल्सो ये बहुत फेमस थे किसके लिए, इंडियन फॉरेन पॉलिसी के लिए, फॉरेन पॉलिसी मेकिंग के लिए, फॉरेन पॉलिसी के लिए ये बहुत फेमस थे। ये हमेशा कंट्रीब्यूट करते थे social and economic development of India. Socially और इकोनॉमिकली कैसे इंडिया डेवलप करे, इनके लिए इनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन था। ये इनका डेथ हुआ था, जवाहरलाल नेहरू जी का डेथ हुआ था 1964 में। उसके बाद जो प्राइम मिनिस्टर आए थे उनका नाम है लाल बहादुर शास्त्री। लाल बहादुर शास्त्री के पीरियड में एक वॉर हुआ था इंडिया एंड पाकिस्तान के बीच में 1965 में यहाँ पे देखा गया था कि इंडिया एंड पाकिस्तान के बीच डिस्प्यूट हुआ था एंड एक वॉर भी फाउट हुआ था। ऑल्सो सोवियत रशिया जो थी वो उस टाइम में मीडिएटर बन गई थी ये दो कंट्रीज के बीच में, ठीक है, ये दो कंट्रीज के बीच में। जब आ, लाल बहादुर शास्त्री जी जब प्राइम मिनिस्टर थे उस टाइम में एक स्लोगन इन्होंने निकाला था जिसका नाम है जय जवान जय किसान। मतलब कि हम इंडियन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हैं, इंडियन सोल्जर्स इंपॉर्टेंट है हमारे लिए और इंडियन फार्मर इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, इसलिए ये हाईलाइट किया गया था जय जवान जय किसान, ये स्लोगन दिया गया था बाय दी लाल बहादुर शास्त्री जी। इनका डेथ हुआ था आपका 1966 में एट टेक्सटन, टेक्सटन में इनका डेथ हुआ था। इनकी लास्ट ब्रेथ जो, ब्रेथ जो हुई थी वो हुई थी आपके टेक्सटन में 1966 में। उसके बाद जाके जो प्राइम मिनिस्टर बनी वो है इंदिरा गांधी 1966 में। इनका बहुत दिनों तक रूलिंग पार्टी चला था। ऑल्सो she is very, मतलब ये डिसीजन मेकिंग के लिए बहुत एडमायरेबल थी, परफेक्ट थी I can say की। ओके, ये डिसीजन मेकिंग बहुत क्विकली भी लेती थी एंड अच्छा भी लेती थी, ठीक है। जब ये प्राइम मिनिस्टर बनी थी तो उस टाइम में इन्होंने बहुत सारे बैंक को क्या किया था, नेशनलाइज, नेशनलाइज्ड बैंक कर दिया था। एक्चुअल में पहले ब्रिटिश एरा के टाइम में क्या हुआ करता था ना कि पीपल बेसिकली बेसिकली जो पीपल थे, ठीक है, जो आम सिटीजन्स थे, वो सिटीजन्स बिलीव नहीं करते थे कोई भी प्राइवेट बैंक में। दे यूज टू थिंक कि अगर हम प्राइवेट बैंक में इन्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है, तो प्राइवेट बैंक हमारे साथ स्कैम करेगी, हमारा पैसा, हमारा पैसा डुबा देगी। बट ऐसा बाद में जब इंडिपेंडेंस हुआ और जब प्राइम मिनिस्टर बनी थी इंदिरा गांधी, उस टाइम में इन्होंने नेशनलाइज बैंक कर दिया कि विच मीन्स कि इन्होंने जैसे, जैसे एसबीआई हो गया, ये सब ओपन हुआ था। क्यों? क्योंकि ये सब बैंक गवर्नमेंट के अंदर आता है, गवर्नमेंट बैंक इन्होंने ओपन किया, विच में ये इनका कहना था कि अगर लोग हम गवर्नमेंट के ऊपर ट्रस्ट करते हैं, ये इन्वेस्ट करेंगे, ये आकर के मनी कहाँ पे सेव करेंगे, तो बैंक में करेंगे, और हम इन मनी को यूज करेंगे as a development, as a development हम इन मनी को प्राइवेटाइजेशन में दे सकते हैं और हम डेवलपमेंट के लिए यूज कर सकते हैं। ऑल्सो इन्होंने कैंसिल किया पेंशन्स को, जो प्रिंसेस को जो दिया जाता था उस टाइम में, रानियों को जो दिया जाता था पेंशन्स, वो भी कैंसिल किया बाय दी इंदिरा गांधी। ऑल्सो देखा गया कि पाकिस्तान ऑपरेसिव बन गई थी, ईस्ट पाकिस्तान, ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान दोनों अलग-अलग हो गए थे और एक बहुत बड़ा मूवमेंट क्रिएट हुआ था, बहुत बड़ा मूवमेंट क्रिएट हुआ था। इस मूवमेंट में जो क्रिएट, ये मूवमेंट का नाम एक्चुअल में है मुक्ति बाहिनी मूवमेंट। मुक्ति बाहिनी मूवमेंट को जो लीड कर रहे थे दैट वर शेख मजुमदर रहमान, ये लीड कर रहे थे एक ऑर्गेनाइजेशन जिसका नाम है मुक्ति बाहिनी। ये ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया था basically for the East Pakistan, क्योंकि ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान दोनों अलग-अलग हो गए थे। ऑल्सो।
इंडिया में बहुत सारे क्राइसिस आई थी, इंडिया हेल्प, इंडिया में क्राइसिस ऑलरेडी चल रही थी उस टाइम में, इंडिया धीरे धीरे डेवलप कर रहा था, बट क्योंकि ईस्ट पाकिस्तान अलग हो चुकी थी तो उस टाइम में ईस्ट पाकिस्तान में बहुत क्राइसिस था। क्राइसिस की वजह से इंडिया ने हेल्प किया, अ, ईस्ट पाकिस्तान को एंड बहुत हेल्प किया सो that वो भी डेवलप कर सके एंड बेसिक नीड्स जो उनकी है वो फुलफिल हो सके। ठीक है, उसके बाद जाकर के सिचुएशन थोड़ा बदला एंड देखा गया कि यहाँ पर एक सिचुएशन बना था जिसमें जयप्रकाश नारायण ये इनकी लीडिंग पार्टी चल रही थी, ये लीड कर रहे थे पार्टी को। यहाँ पे सिचुएशन बहुत ही कॉम्प्लेक्स एक्चुअल में कॉम्प्लिकेट हो गया था, थोड़ा आ, बिगड़ गया था मामला। ठीक है, अब मामला एक्चुअल में क्या हुआ था कि इसमें क्यों ये ऐसा सिचुएशन क्यों को हम कह रहे हैं कि ये कॉम्प्लिकेट हुआ था। एक्चुअल में उस टाइम में, अ, जो लॉ थी, लॉ और ऑर्डर जो कंट्री की थी, हमारे कंट्री की, इंडिया की, वो बहुत वर्स्ट हो गई थी। कोई लॉ, कोई, अ, ऑर्डर नहीं माना जा रहा था, जिसकी वजह से गवर्नमेंट ने क्या डिक्लेयर कर दिया, as a national emergency declare कर दिया। अब ये जो नेशनल इमरजेंसी है ये बहुत दिनों तक चला था, मतलब ऑलमोस्ट 1975 टू 1976, 1976 टू 1977, दो साल तक ये नेशनल इमरजेंसी चला था। आफ्टर दैट फिर से एक इलेक्शन, अ, ल-, अ, लड़ा गया था, इलेक्शन हुआ था और वो इलेक्शन बाद में, अ, नेशनल इमरजेंसी के बाद भी इलेक्शन हुआ था। इसमें एक्चुअल में जो लोग थे वो, अ, मूवमेंट क्रिएट कर दिए थे कि we want our fundamental rights, हम सिटीजन्स को अपना फंडामेंटल राइट्स चाहिए। इसके ऊपर बहुत सारी चीजें मतलब, आ, वॉयलेंट हो गई थी, ठीक है, बहुत ज्यादा वॉयलेंट हो गया था। एंड ऑल्सो ना इसे इमरजेंसी डिक्लेयर कर दिया और पूरे इंडिया में नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर हो गया था सिंस फॉर द 2 इयर्स। और उसके बाद तो यहाँ पे जाके फिर से इलेक्शन हुआ एंड वो एरा आपका आ गया था 1970 का। तो अब हम देखने वाले हैं 1970 का एरा। बिफोर दैट, हे बच्चा पार्टी, अगर आप एक क्लास 9 के बच्चे हो एंड यहाँ तक अगर आप वीडियो देख चुके हो तो मैं आपको एक गुड न्यूज देना चाहती हूँ कि यहाँ पे हम लाइव क्लासेस करते हैं। हमारा लाइव क्लासेस होता है, लाइव बैचेस होता है क्लास 9 के लिए। वो बैच का नाम है VICTORY 2.0। ये हमारी टीम है, ये सारे टीम मेंबर्स हम सब मिल करके आपको पढ़ाते हैं, सारे सब्जेक्ट, सारे टीचर्स यहाँ पे हैं। तो बच्चा पार्टी, हम फुल ईयर बैचेस कंडक्ट करते हैं एंड ऑल्सो सारे सब्जेक्ट यहाँ पे पढ़ाया जाता है। डेली लाइव क्लासेस सेशन होती है, फ्री टेस्ट सीरीज यहाँ पे इंक्लूडेड है एंड ऑल्सो पर्सनल मेंटोरशिप आपको यहाँ पे मिलता है, पर्सनली गाइड आपको किया जाएगा। Also regular doubt clearing session होता है एंड नोट्स भी आपको मिलते हैं। जितने भी नोट्स हो, हैंड रिटर्न नोट्स हो या फिर पीपीटीज के थ्रू हो, वो सारे नोट्स आपको यहाँ पे मिलते हैं in the proper sequence manner में। हे बच्चा पार्टी, अगर आप, आप कैसे ही इजी लर्निंग ऐप को डाउनलोड करोगे, कहाँ पे करोगे, तो आप बेसिकली VICTORY 2.0 जो क्लास 9 का है इसको आप मोबाइल में, पीसी में, टैबलेट में, आईपैड में, कहीं पे भी देख सकते हो। कहीं पे भी आप अपना इस सारे गैजेट्स में आप अपने क्लासेस को अटेंड कर सकते हो। ये सब पे अवेलेबल है। सारे टीचर्स यहाँ पे बहुत ही एक्सपीरियंस है एंड ऑल्सो जितने भी क्लासेस होती हैं लाइव क्लासेस, उसकी आपको रिकॉर्डिंग भी मिल जाएगी एचडी फॉर्मेट में। सारे रिकॉर्डिंग्स आपको मिल जाती ईच एंड एवरी सेशन के। कैसे इनरोल करना है, how to enrol, तो इस वीडियो का जो आपका लिंक है how to buy VICTORY 2.0 on mobile, इसका लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन में, आप जाकर के देखो। एंड अगर आपको भी लाइव बैचेस पढ़ना है तो प्लीज बैचेस को ज्वाइन कर लो। और सो अगर मैं बात करूं कि मैम फीस कितनी है VICTORY 2.0 को, तो VICTORY 2.0 की जो फीस है वो है 5000 रुपीस। मैम ये ईयरली फीस है या फिर मंथली, तो ये ईयरली फीस है, एनुअल फीस है, वन टाइम फीस है, मतलब 5000 में आपको सारे सब्जेक्ट यहाँ पे इंक्लूडेड है। अगर आपको ज्यादा क्वेरीज है रिलेटेड टू कुछ और पूछना है VICTORY 2.0 के रिगार्डिंग, तो आप इस नंबर पे कॉल भी कर सकते हो एंड ऑल्सो WhatsApp नंबर भी है सेम, तो आप इस पे व्हाट्सएप भी कर सकते हो। इनकेस अगर आपको बात करना है, कोई भी क्वेरी है, तो आप इस पे डायरेक्टली कॉल कर लिया करो। सो, चलो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। लाइव बैचेस के बारे में आपको मैंने बता दिया है, बहुत ही इंटरेस्टिंग बैचेस है। अब हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट 1970s के बारे में। 1970 से एक्चुअल में क्या स्टार्ट हुआ था? 1970 में यहाँ पे 1971 में एक वॉर हुई थी इंडिया और पाकिस्तान के बीच में। इसमें देखा गया कि एक नई कंट्री सामने आई, नई कंट्री क्रिएट हुई जिसका नाम है बांग्लादेश। बांग्लादेश ऑल्सो 1971 में इंडिया में जो प्राइम मिनिस्टर थी वो थी इंदिरा गांधी। इनकी बहुत ही स्ट्रांग लीडरशिप थी। इनके टाइम पे ही एटॉमिक एनर्जी इंडिया में आया था, पॉलिसी क्रिएट हुआ था और सबसे पहले एटॉमिक एनर्जी का टेस्ट हुआ था पोखरण, पोखरण में। पोखरण आपका राजस्थान में है और ये 1974 में ये टेस्ट हुआ था। ये बहुत ही वी कैन से हम जब आ, पहली बार एटॉमिक एनर्जी का टेस्ट किए थे, ठीक है, तो उस टाइम में एटॉमिक डिवाइस का टेस्ट के बाद इंडिया एक फुल फ्लेज्ड कंट्री बन गया था। एंड क्योंकि एटॉमिक एनर्जी इंडिया के लिए बहुत ज़रूरी है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के लिए एंड मच मोर, अगर हमें डेवलपमेंट चाहिए तो एटॉमिक एनर्जी ज़रूरी था। सो, ये लीडरशिप जब इंदिरा गांधी की चल रही थी उस टाइम में इंदिरा गांधी के ऊपर एक क्लेम लगाया गया था, दैट is की इंदिरा गांधी के ऊपर इलाहाबाद हाई कोर्ट ने एक केस फाइल किया था 1974 में, ये कहकर कि इंदिरा गांधी मिसयूज कर रही है अपने गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट की जो जितनी भी चीजें हैं जो उनको मिला है एज ए लीडरशिप वो उसको मिसयूज कर रही है as in the election campaign. ये सुन करके जितने भी लोग थे इंडिया में, ये बहुत ही आ, मतलब ये।
स्ट्राइक पे उतर आए, प्रोटेस्ट करने लगे और जिसके द्वारा इंदिरा गांधी को अपना लीडरशिप पावर छोड़ना पड़ा क्योंकि इलाहाबाद हाई कोर्ट में ये केस फाइल कर दिया गया था। और इंदिरा गांधी अपना जब लीडरशिप छोड़ी तो उसके बाद इलेक्शन हुआ और उस इलेक्शन में मोरारजी देसाई प्राइम मिनिस्टर बने थे। मोरारजी देसाई एक्चुअल में जेपी पार्टी के, जेपी पार्टी से थे, मतलब जनता पार्टी से थे, ठीक है। और ये भी शॉर्ट टाइम के लिए एक्चुअली में प्राइम मिनिस्टर बने थे। जब भारतीय जनता पार्टी और जो बीजेपी है, that is Bharatiya Janata party and जो कांग्रेस है, इनका सिंबल तीन बार चेंज हुआ था। आपको क्या ये बात पता है? नहीं पता था तो मैंने आपको बताया, तीन बार चेंज हुआ है। आप अगर देखोगे कांग्रेस का 1952 से जो 1969 तक ये वाला सिंबल था, उसके बाद 1971 टू 1977 तक ये वाली थी, 1977 से टिल नाउ अभी तक एक ही सिंबल है, दैट इज पाम का सिंबल है। बीजेपी का, भारतीय जनता पार्टी का यहाँ पे जो सिंबल था वो था 1951 टू 1977 तक ये वाला था। 1977 से भारतीय जनता पार्टी एक्चुअल में बीजेएस पार्टी और बीजेपी पार्टी वो दोनों मर्ज हो गई थी और उसके बाद एक नई पार्टी बनी थी भारतीय जनता पार्टी। उन्होंने सबसे पहले फार्मर विद ब्लॉक का सिंबल रखा था। उसके बाद 1980 में तीन साल के बाद फिर से चेंज कर लिया अपने सिंबल को और जो अभी तक एग्जिस्ट में है symbol that is lotus, that is lotus. Okay, so ऐसे भारतीय जनता पार्टी, जनता पार्टी और उसके अपोजिशन में जो पार्टी थी कांग्रेस पार्टी, ये दोनों एक अपोजिशन पार्टी थी, एक मतलब दो पार्टी थी सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट पार्टी। यहाँ पे जाकर के देखा गया कि इंदिरा गांधी को जब डिफेक्ट हो गया था, इंदिरा गांधी जब डिफेक्ट हो गई थी अपने लीडरशिप से, तो उसके बाद जनता पार्टी क्रिएट हुई थी। जनता पार्टी जब क्रिएट हुई थी तो उस टाइम में मोरारजी देसाई तो प्राइम मिनिस्टर बने थे। उसके बाद शॉर्ट पीरियड के बाद चरण सिंह भी बने थे प्राइम मिनिस्टर, बट ये भी बहुत शॉर्ट टाइम के लिए प्राइम मिनिस्टर बने थे, ठीक है, बहुत शॉर्ट टाइम के लिए बने थे। 1980 में जाकर के फिर से एक इलेक्शन हुआ और उस इलेक्शन में इंदिरा गांधी, फिर से इंदिरा गांधी का पावर आया, अगेन बैक टू अगेन आया इंदिरा गांधी का पावर, ठीक है, कांग्रेस पार्टी फिर से आई। और जब इंदिरा गांधी की पावर आई तो नया सिलसिला शुरू हुआ 1980s का। 1980s में जब कांग्रेस पार्टी थी, इंदिरा गांधी जब पावर में थी, तो उस टाइम में देखा गया कि इंडिया में एक नया न्यू चैलेंज आया। वो न्यू चैलेंज क्या था कि सिक्स पीपल जो पंजाब के थे वो डिमांड कर रहे थे कि हमें अपना एक इंडिपेंडेंट स्टेट चाहिए, हमें अपना एक इंडिपेंडेंट स्टेट चाहिए, और वो स्टेट का नाम है खालिस्तान। और इसकी वजह से बहुत वायलेंट और डिस्ट्रक्टिव मूवमेंट हुआ था इंडिया में। खालिस्तान जो सिक्स सिख पीपल्स थे पंजाब के, उनको सपोर्ट किया जा रहा था by the Pakistan, by the Pakistan. And यहाँ पे इंडियन आर्मी ये गोल्डन टेम्पल जो होली श्राइन प्लेस है यहाँ पे जाकर के स्टे की थी 1994 में। एंड जितने भी टेररिस्ट आ रहे थे यहाँ पे वॉर का सिचुएशन बना था, इंडिया ने डिफेक्ट किया था, ठीक है। उसके बाद देखा गया कि इंदिरा गांधी का एक्चुअल में डेथ कैसे हुआ। इंदिरा गांधी के जो पर्सनल सिक्योरिटी थे, बॉडीगार्ड थे, उनसे ही उनका डेथ हुआ था। उन, बॉडीगार्ड ने ही एसिनेट कर दिया था किसको, इंदिरा गांधी को, ठीक है। एक्चुअल में एक ऑर्गेनाइजेशन थी जिसका नाम था United Liberalisation Front of Assam. ये एक आसाम की ऑर्गेनाइजेशन थी नॉर्थ ईस्ट इंडिया की, एंड इनके ही टेररिस्ट द्वारा डेथ हुआ था। और वो कोई और नहीं, बॉडीगार्ड ही थे उनके, उसने पर्सनल सिक्योरिटी ही थे, ओके। उसके बाद जाकर के आफ्टर इंदिरा गांधी जो नए प्राइम मिनिस्टर बने थे, that is Rajiv Gandhi. Rajiv Gandhi prime ministership पे आए थे and he was also very clever and also we can say कि इनको साइंस एंड टेक्नोलॉजी में आज अगर इंडिया आगे है तो ड्यू टू हिम, क्योंकि इनके ही पीरियड से जितने भी मेडिकल कॉलेजेस है, आई टीज कॉलेज है, इनके ही टाइम से ही बहुत डेवलपमेंट होना शुरू हुआ और इनके ही टाइम से ही वो क्रिएट भी होना शुरू हुआ। तो साइंस और टेक्नोलॉजी के फील्ड में इनका बहुत इंटरेस्ट था। ही वॉज थिंकिंग कि अगर साइंस और टेक्नोलॉजी में हम अगर आगे बढ़ेंगे तो हम इंडिया इकोनॉमिक इकोनॉमिक भी ग्रोथ होगा, इकोनॉमिक भी ग्रोथ होगा। ये एक्चुअल में एक प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते थे। वो एक्चुअल में जो प्रॉब्लम था that is Tamil minority in Sri Lanka. Sri Lanka में कुछ तमिल पीपल थे and they was used to say कि हम श्रीलंकन नहीं हैं, हम इंडियन हैं। तो उनके लिए, उनके लिए एक प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करना चाहते थे कौन, राजीव गांधी। जब ये प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करना चाहते थे तो इन्होंने अपना एक तमिल में कम्युनिटी भी बनाया। जब कम्युनिटी बनाया तो उसके जो अपोजिशन पार्टी थी उन्होंने बोला कि राजीव गांधी, राजीव गांधी करप्शन करते हैं, ठीक है, करप्शन करते हैं, जितने भी इक्विपमेंट होती है डिफेंस की उसमें करप्ट, करप्ट करते हैं वो। एंड ऑल्सो जितने भी लॉन्ग रेंज कैनॉन्स होता है और जो फॉरेन बोफोर्स होता है, जो बड़े-बड़े गन्स होते हैं, ठीक है, उनको भी ये क्या करते हैं, करप्ट करते हैं, ठीक है, जिसके कारण से आ, राजीव गांधी को अपना लीडरशिप छोड़ना पड़ा क्योंकि इनको डिफेक्ट कर दिया गया था इनके लीडरशिप से, क्योंकि ये एक्चुअल में इनके ऊपर क्लेम लगा गया, लगाया गया था कि ये क्या कर रहे हैं, करप्शन कर रहे हैं। तो राजीव गांधी के बाद जो प्राइम मिनिस्टर बने थे, जनता दल के प्राइम मिनिस्टर बने थे, दैट इज विश्वनाथ प्रताप सिंह। ये भी शॉर्ट पीरियड के लिए बने थे, बट इनका जो मेन मोटिव था वो था पॉलिसी क्रिएट करना for the OBC, for OBC category, category, ठीक है, रिजर्वेशन क्रिएट करना for the OBC, backward other backward classes के लिए रिजर्वेशन क्रिएट करना, ठीक है। और due to the internal political इंस्टेबिलिटी, इनका भी ज्यादा दिन तक लीडरशिप नहीं चला था, ये भी प्राइम मिनिस्टर ज्यादा दिन तक नहीं थे। फिर जो चरण सिंह के, सॉरी विश्वनाथ प्रताप सिंह के बाद जो प्राइम मिनिस्टर बने थे नाइनटीन नाइनटीन नाइनटी में, दैट इज चरण सिंह, ये भी शॉर्ट टाइम के लिए प्राइम मिनिस्टर बने थे। उसी टाइम में 1991 में ये देखा गया कि एक जो कैंप इलेक्शन कैंपेन में गए हुए थे आ, कौन, राजीव गांधी, ठीक है, और वहां पे एक ऑर्गेनाइजेशन से टेररिस्ट था, वो ऑर्गेनाइजेशन कौन सी थी, Sri Lanka liberalisation tiger of Tamil Tamil Eelam, इनका एक, इनके ऑर्गेनाइजेशन से एक टेररिस्ट वहां पे थे और उनके द्वारा वहां पे डेथ हो गया उनका, उनके द्वारा वहां पे डेथ हो गया। 2004 में जो एलिनेशन लगा हुआ था राजीव गांधी के ऊपर, जो बोफोर्स का लगा हुआ था, वो भी क्या हो गया, वो एक्यूटेड हो गया, हट गया, ठीक है। आप देख रहे हो यहाँ पे इस पिक्चर में ऐसे ही वो वहां पे गए हुए थे इलेक्शन कैंपेन में, वो लेडी के एंड उन्होंने माला पहनाया और उसके बाद उनका उसमें क्या था, वो फ्लावर में एक्चुअल में बॉम्ब था और वहां पे उनका डेथ हो गया। सो, 1980 में एक बहुत बड़ा सिचुएशन और भी क्रिएट हुआ था, that is Punjab and Kashmir unrest, Jammu and sorry Jammu and Kashmir unrest. Jammu and Kashmir unrest का मतलब क्या है, जम्मू एंड कश्मीर के जो लोग थे वो बहुत परेशान हो चुके थे। वहां पे जो कश्मीरी पंडित्स थे उनको बहुत परेशान किया जा रहा था बाय दी टेररिज्म। टेररिज्म में उनको बहुत परेशान किया जा रहा था। जितने कश्मीरी पंडित्स थे वो उन लोगों ने अपना जगह छोड़ दिया due to terrorist activity and वो कहीं और जाकर के शिफ्ट हुए। तो ये 1980 में जम्मू एंड कश्मीर का भी मुद्दा बहुत बड़ा था। उसके बाद एक नया सिलसिला शुरू हुआ 1991 से। यहां से एक्चुअल में लिबर्टी मिला इंडिया को और इंडिया ग्लोबलाइजेशन भी हुआ। चलिए तो अब हम देखते हैं चेंजेस आफ्टर 1991। 1991 में जो प्राइम मिनिस्टर थे पीवी नरसिम्हा राव, ये एक इंडियन इकोनॉमिक रिफॉर्म बनाया था इन्होंने। उस रिफॉर्म का नाम है इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन। मतलब इकोनॉमिक के फील्ड में इंडिया को क्या मिली, लिबर्टी मिली। और इंडिया ने ऑल ओवर वर्ल्ड में क्या किया, बहुत फ्लोरिश किया, आगे गए। और ऑल्सो इंडिया में जो फॉरेनर इन्वेस्टर्स थे वो आकर के इंडिया में, इंडिया की जो इंडस्ट्रीज है उनमें वो इन्वेस्ट करना शुरू किए, विश्वास किया और विश्वास के बाद उन्होंने अपना पैसा भी इन्वेस्ट करना शुरू किया। अब ऑब्वियस सी बात है उन्होंने इन्वेस्ट किया, इंडिया इंडिया में बाहर की करेंसी आई, फॉरेन करेंसी आई, तो इंडिया की डेवलपमेंट तो होगी ही होगी। ओके, सो 1991 में जो पीरियड स्टार्ट हुआ that is globalisation. Globalisation all over world में हम ट्रेड करना शुरू कर दिए थे।
1996 से 1999 तक ये देखा गया कि इलेक्शन जो कंडक्ट हुआ था उसमें कोई भी नो पॉलिटिकल पार्टी, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी क्लियर मेजोरिटी में नहीं थी, ज्यादा मेजोरिटी में नहीं थी लोकसभा में। देखा गया यहाँ पे कि बहुत शॉर्ट टाइम के लिए प्राइम मिनिस्टर बने थे इंडिया में, बहुत शॉर्ट शॉर्ट टाइम के लिए जो प्राइम मिनिस्टर बने थे अटल बिहारी वाजपेयी, एच डी देवे गोंडा, देनिस, इंद्र कुमार गुजराल, ये सब शॉर्ट शॉर्ट टाइम के लिए बने थे, ठीक है। ऑल्सो 1991 में जब अटल बिहारी वाजपेयी प्राइम मिनिस्टरशिप पे थे तो यहाँ पे उन्होंने इंडिया को क्या बनाया था, नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस किया था। और ये एक्चुअल में बिलोंग कौन सी पार्टी से करते थे, तो भारतीय जनता पार्टी से करते थे। भारतीय जनता पार्टी से जब ये बिलोंग करते थे तो यहाँ पे अटल बिहारी वाजपेयी के टाइम में एक न्यूक्लियर टेस्ट हुआ था 1998 में, और इंडिया उसमें बहुत ही आगे गया था। इंडिया में न्यूक्लियर टेस्ट बार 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 सक्सेसफुल हो रहा था और इंडिया ऐसे में बहुत आगे जा रहा था। इंडिया ऑल्सो एक वॉर में भी पार्टिसिपेट किया था जिसका नाम है India Pakistan war, Kargil war जो हुआ था, इसमें इंडिया ने डिफेक्ट कर दिया था पाकिस्तान को। 1999 में ये वॉर हुआ था और कश्मीर का जो मुद्दा था रिलेटेड टू कारगिल वो यहाँ पे खत्म हुआ, वो यहाँ पे खत्म हुआ। इंडिया ने डिफेक्ट कर दिया था किसको, पाकिस्तान को वॉर में। फिर यहाँ से शुरू हुई इंडियन इकोनॉमी, इंडिया की इकोनॉमी, इंडिया का जो मॉनेटरी फंड है वो यहाँ से शुरू हुआ। इंडिया हमेशा से बनना चाहता था मॉडर्निटी, इंडिया मॉडर्निटी को अडॉप्ट किया और सेल्फ रिलायंस बना, अपने दम पर इंडिया आगे बढ़ा, ठीक है। ऑल्सो यहाँ पे इकोनॉमिक ग्रोथ हुई और ऑल्सो जो सोशल जस्टिस लोगों को जो नहीं मिलते थे वो भी मिलना शुरू हुआ। उसके रिलेटेड में भी जितने भी गवर्नमेंट आ रहे थे वो अपना एक प्लान लेके आ रहे थे। पांच साल के लिए कोई भी गवर्नमेंट बनती है, राइट, तो पांच साल के लिए जब वो इलेक्शन में आ रहे थे, पांच साल का वो अपने साथ प्लान ला रहे थे कि हमें ये पांच साल में इंडिया में क्या-क्या चेंजेस करना है जिसके थ्रू इंडिया का डेवलपमेंट हो सकता है। यहाँ पे एक नया मुद्दा आया था एक्चुअल में 1991 में, ठीक है। वो मुद्दा ये था, पीवी नरसिम्हा राव के टाइम में आया था एक नया सा इशू जिसका नाम है अयोध्या केम टू फोरफ्रंट, जो बहुत रिसेंटली में जाकर के ये प्रॉब्लम भी सॉल्व हुआ है। यहाँ पे देखा गया कि cold war, cold world war का टाइम था और इसमें सोवियत रसिया, सोवियत रसिया जो बहुत बड़ा एक कॉन्टिनेंट था, ठीक है, यहाँ पे इससे डिफरेंट डिफरेंट जो स्मॉल कंट्रीज थे वो अलग हो गए थे सोवियत रशिया से, ठीक है, क्योंकि इसमें उन लोगों का बहुत लॉस हो रहा था। साइंस एंड टेक्नोलॉजी के फील्ड में हम बहुत आगे जा रहे थे, आ, ठीक है। यहाँ पे साइंस एंड टेक्नोलॉजी में एक्चुअल में इंडिया, इंडिया को कहा जाता है as a green revolution. Green revolution का फा, के फादर कौन है? Doctor M E Swaminathan. 1965 में इंडिया को घोषित कर दिया था ये इंडिया एक ग्रीन रिवॉल्यूशनरी है, ठीक है, मतलब इंडिया में ग्रीनरी ज्यादा है, ठीक है, इंडिया में एग्रीकल्चर ज्यादा होता है, वेजिटेशन ज्यादा है।
एंड ऑल्सो इंडिया में कहा गया कि इंडिया एक व्हाइट रिवॉल्यूशन में, मतलब इंडिया की, इंडिया में जो मिल्क का प्रोडक्शन है ये बहुत इंक्रीज हो रहा है और बहुत ज्यादा है। व्हाइट रिवॉल्यूशन के जो फादर है दैट इज डॉक्टर वर्गेश, वर्गेशी खुरान, ये फादर है किसके, व्हाइट रिवॉल्यूशन के। अब हम बात करते हैं एटॉमिक एनर्जी के। एटॉमिक एनर्जी में एज वी ऑल नो कि हम बहुत आगे जा रहे थे, बहुत ग्रो कर रहे थे, तो एटॉमिक एनर्जी बहुत ज़रूरी है इंडिया के लिए। एटॉमिक एनर्जी और स्पेस रिसर्च दोनों में हम बहुत आगे जा रहे थे। एटॉमिक एनर्जी अगर हम उस फील्ड में जा रहे थे तो इसके कारण इंडिया में बहुत डेवलपमेंट हो रहा था, इलेक्ट्रिसिटी में, फार्मास्यूटिकल्स में एंड ऑल्सो डिफेंस में बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल हो रहा था। डॉक्टर होमी भाभा करके एक फाउंडेशन को लाया गया था बाय दी डॉक्टर होमी भाभा, ठीक है, इन्होंने ही ये फाउंडेशन को बिल्ड किया जिसमें एटॉमिक पावर प्रोग्राम्स को क्रिएट किया गया था। इंडिया ने 1975 में सबसे पहला अपना फर्स्ट सैटेलाइट लॉन्च किया जिसका नाम है आर्यभट्टा। ओके, बहुत इंडिया आज की डेट में भी बहुत सारे स्पेस प्रोग्राम में एंड बहुत सारे सैटेलाइट में इंडिया बहुत आगे है, बहुत डेवलप किया है, ठीक है। टेलीकॉम सेक्टर की अगर हम बात करें, टेलीकॉम सेक्टर में इंडिया बहुत आगे है। ऑल्सो मैं अगर इंटरनेट की बात करूं आज के ज़माना में तो आपको पता होना चाहिए कि इंटरनेट बाकी कंट्रीज से, बहुत सारे कंट्रीज से इंडिया की इंटरनेट बहुत सस्ती है, ठीक है। आप बाकी कंट्रीज में जाओगे तो यहाँ से बहुत ज़्यादा कॉस्टली पड़ता है आपके यूएस यूके में इंटरनेट। अब हम बात करते हैं चेंजेस जो हुआ है सोशल लाइफ में, जो हमारे आसपास जो इन्वायरमेंट थे, जो लोगों का सेल्फ लाइफ था, उसमें भी बहुत ज़्यादा चेंजेस हुआ। लोग मॉडर्नाइजेशन को अडॉप्ट करने लगे। वुमेन की जो एम्पावरमेंट थी, वुमेन को पावरमेंट दिया गया, ठीक है। वुमेन का जो डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था वो डिस्क्रिमिनेशन रिड्यूस हुआ, ठीक है। जो सोसाइटीज के लिए डिफरेंट डिफरेंट क्या किया गया था, पॉलिसीज लाया गया था, और वो पॉलिसीज के कारण लोग अपलिफ्ट हो रहे थे। यहाँ पे देखा गया कि वुमेन एंड चिल्ड्रन के लिए एक सेपरेट डिपार्टमेंट बनाया गया जिसका नाम है department of women and children development, create हुआ था 1985 में। और ये किसके अंडर आता है, तो ये आता है आपके ministry of human resources development के under, ministry of human resources development के अंदर, एचआरडी के अंदर, ठीक है। यहाँ पे वुमेन से रिलेटेड जो भी स्कीम्स हो गए, प्रोग्राम्स हो गए, उसको क्रिएट किया जाता है। चिल्ड्रन से रिलेटेड प्रोग्राम, स्कीम्स, डेवलपमेंट, ये सब क्रिएट यहाँ पे किया जाता है। बहुत सारे लॉ लॉज लाए गए वुमेन के लिए। वुमेन का अगर कोई भी डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है या फिर फॉर एग्जांपल ड्रॉवरी, अगर ड्रॉवरी एक्ट लाया गया, ठीक है, एलिमोनी लाया गया, ये सारी चीजें वुमेन के लिए लाया गया। Different different schemes, different different law, ये सब क्रिएट किया गया। Nineteen seventy, uh, sorry, th-, seventy fourth and seventy, uh, third के अमेंडमेंट में, 73 एंड 74 के अमेंडमेंट में ड्रॉवरी प्रोविजन एक्ट और इक्वल रिम्यूनरेशन, मतलब मेल हो या फीमेल हो, दोनों अगर काम कर रहे हैं तो दोनों का सैलरी वेजेस एक ही होना चाहिए। ऐसा नहीं कि वुमेन कम, अ, वुमेन है तो उसको कम सैलरी दो, मैन है तो उसको ज्यादा दो, ऐसा नहीं, इक्वल रिम्यूनरेशन लोगों को मिलना चाहिए। ये एक्ट भी लाया गया था। वुमेन के लिए तो लोकल जो सेल्फ गवर्नमेंट बॉडीज थी उसमें सीट्स दिया गया वुमेन के लिए भी, रिजर्व सीट्स लाया गया कि इतना परसेंट रिजर्व तो रिजर्वेशन होना चाहिए वुमेन के लिए और इतनी परसेंट वुमेन के लिए सीट्स होना चाहिए। उसके बाद देखा गया कि आ, एक कमीशन आया था, काका साहेब कालकेकर कमीशन, ये सेटअप हुआ था आपका 1953 में। इनमें एक्चुअल में रिकमेंडेशन था कि टू इम्प्रूव देयर कंडीशन, लोगों का जो बैकवर्ड पीपल थे उनके लिए ये कमीशन क्रिएट किया गया था। 1978 में ये कमीशन एक्चुअल में इनके जो चेयरमैन थे वो, वो कौन थे, बीपी मंडल, ठीक है। इन्होंने स्टडी किया था अदर कास्ट बैकवर्ड पीपल, अ, के लिए, क्लासेस के लिए, सो that उनके लिए रिजर्वेशन आना चाहिए, उनको भी राइट्स मिलना चाहिए। उसके बाद नाइनटीन नाइन, 1989 से ही लोगों को रिजर्वेशन मिलना शुरू हुआ, शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब, फिर उसके बाद लोगों को रिस्पेक्ट मिलना शुरू हुआ, जो बैकवर्ड क्लासेस पीपल थे डिग्निटी उनको मिलना शुरू हुआ, फ्री, आ, उनको फ्री एंड फेयर किया गया, ठीक है। अगर कोई भी उनके ऊपर एलिगेशन लगा रहा है कि ये शेड्यूल कास्ट है, शेड्यूल ट्राइब से है, हम इसे मतलब ये ग्रो नहीं कर सकते, इनको एम्प्लॉयमेंट नहीं मिलेगा, एजुकेशन नहीं मिलेगा, उनके ऊपर एक्शन भी लिया जा रहा था, उनको इक्वल राइट्स दिलवाया जा रहा था जैसे एक अपर क्लासेस पीपल को दिया जा रहा था वैसे ही, ठीक है। ये एक कमीशन है for the backward other backward classes people, that is commission name is Kaka Saheb Kalelkar commission. और इसके हम अगर बोले चेयरमैनशिप किसके अंडर थी तो वो थी बीपी मंड-, बीपी मंडल के अंडर इन दी 1978। अब हम बात करते हैं next and the last topic, that is globalisation. Globalisation, global, all over the world, हम कहीं पे भी जा करके कहीं से भी ट्रेड कर सकते हैं। हम इकोनॉमिकली फ्री हो चुके हैं, पॉलिटिकल फील्ड में हम डिफरेंट डिफरेंट वेरियस जगह पे जा सकते हैं, चेंजेस कर सकते हैं, साइंस एंड टेक्नोलॉजीज में हम आगे बढ़ सकते हैं, सोसाइटीज एंड कल्चरल में हम मॉडर्निटी को अडॉप्ट करके हम आगे बढ़ सकते हैं। तो ग्लोबलाइजेशन है, मतलब ऑल ओवर वर्ल्ड में हमारा इक्वल राइट्स है, इक्वल राइट्स है। इंडिया धीरे धीरे मर्ज कर गई थी ग्लोबल सेंस में, डिफरेंट डिफरेंट स्पेयर्स में, जैसे क्योंकि इंडिया क्या अडॉप्ट कर रही थी, मॉडर्निटी को अडॉप्ट कर रही थी। इंडिया ने जी ट्वेंटी में पार्टिसिपेट किया। जी ट्वेंटी के मेंबर कौन थे? तो ब्रिक्स थे। ब्रिक्स मतलब Brazil, Russia, India, China, South Africa. G twenty में अभी इंडिया में भी जी ट्वेंटी होने वाला है, टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में भी जी ट्वेंटी इंडिया में होने वाला है। ठीक है, यहाँ पे देखा गया कि इंडिया टेलीकम्युनिकेशन फील्ड हो, मोबाइल फोन्स हो, इंटरनेट हो, ये सारे फील्ड में इंडिया बहुत आगे है और इंडिया में इकोनॉमिक ग्रोथ भी इनके कारण बहुत ज़्यादा है। ठीक है, देखा गया कि लोगों ने अपनी लाइफ चेंज की, लोगों, लोग अपनी लाइफ स्टाइल चेंज कर रहे हैं, इंडियन पीपल चेंज कर रहे हैं। और इंडिया में जो यूथ है, ठीक है, जो यंग पीपल है, उनका सोच भी बदल रहा है। जो ओल्ड पीपल है वो धीरे धीरे चेंज हो रहे हैं, बट जो यूथ है उनका चेंजेस बहुत चेंज हो रहा है, पॉलिटिक्स के लिए, सोशल रिफॉर्म्स के लिए, कल्चर के लिए, ये सारी चीज़ों के लिए उनका रिफॉर्म, उसका सोच चेंज हो रहा है। तो इंडिया की लाइफस्टाइल धीरे धीरे चेंज हो रही थी, चाहे वो फूड हैबिट्स हो या फिर क्लोथ हो, लैंग्वेजेस हो, बिलीफ कोई चीज़ को करना हो, इसके रिगार्ड में इंडिया की इंडिया की चेंजेस हो रही थी और ऐसे ही ग्लोबली हम आगे बढ़ रहे थे। तो यहाँ पे आपका चैप्टर होता है समाप्त। अब हम करेंगे कुछ क्वेश्चन। इस क्वेश्चन का आंसर आपको देना है कमेंट बॉक्स में। First question is, dash gave the slogan जय जवान जय किसान। इंदिरा गांधी, लाल बहादुर शास्त्री, मोरारजी देसाई या फिर Rajiv Gandhi. Second question, a freedom movement was led by Sheikh Mujibur Rahman and his organisation dash Mukti Bahini, Bangla, Bangla Bahini और अमर सोनार बांग्ला और East Bengal Front. Answer comment में देना है। The dash mediated between the conflicting countries of East of India and Pakistan. So Soviet Union, Russia, USA, Japan, China. तो यहाँ पे आपका चैप्टर होता है समाप्त। अगर अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया, ज्वाइन कर लेना। एंड इफ यू वांट कि आपको नोट्स एक सिस्टमैटिक फॉर्मेट में मिले तो ऐप को डाउनलोड कर लेना, फ्री मटेरियल में आपको मिल जाएगा। And those who are interested in live lecture, ये तो मैंने रिकॉर्डिंग डाला है तो वन वे में मैं बात करूं, बट अगर लाइव लेक्चर में आप अटेंड करोगे लिटरली बहुत मजा आएगा। सारे टीचर बहुत फैंटेस्टिक पढ़ाते हैं एंड आपको लाइव लेक्चर्स पे बहुत आप एंजॉय करोगे। You can ask your each and every doubts. तो if you are interested in live lecture तो लाइव लेक्चर को जरूर ज्वाइन कर लेना। VICTORY 2.0 BATCH का नाम है, आप ऐप को डाउनलोड कर लो। And if you have any query तो आपको नंबर दिया गया था, उस नंबर पे कॉल कर लो। टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना इनकेस अगर कोई भी अपडेट होता है रिगार्डिंग दी रिगार्डिंग कोई भी, अ, जैसे नोट्स हो गए या फिर कोई भी अगर इंफॉर्मेशन हमें अगर देना है तो we can just upload in Telegram channel. तो अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर देना, और अगर आप इस चैनल पे न्यू हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर दो, दोस्तों को भी शेयर करो कि यस इस चैनल पे सारी चीजें पढ़ाई जा रही है। Thank you so much for watching this video. Subscribe कर देना इस चैनल को, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना एंड आंसर्स क्वेश्चंस जो पूछे गए उसके आंसर्स कमेंट में जरूर देना। Thank you so much.